दोस्तों इस वीडियो को सिर्फ तीन कंडीशन पर देखना। पहली कंडीशन तो यही है कि अगर आपके पास 25-30 मिनट का टाइम है तभी इस वीडियो को देखना, क्योंकि वीडियो थोड़ी सी लंबी बन सकती है। सिखाएंगे, सिखाने में टाइम लगता है, ठीक है, क्योंकि इसको हमने सीखा है तीन साल में, डेढ़ साल हमने लगातार लॉस किया, उसके बाद पिछले एक डेढ़ साल से चौदह मई से, दोस्तों ध्यान रखिए चौदह मई से हम लगातार इसको करते आ रहे हैं, ठीक है। और लगातार आप देखेंगे अस्सी परसेंट एक्यूरेसी है इसकी, अस्सी परसेंट एक्यूरेसी है। और अगर आपने अट्ठानवे परसेंट थंबनेल पर देखा है ना तो वो भी गलत नहीं देखा है, अट्ठानवे परसेंट भी आपको मिलेगी। कैसे मिलेगी वो सब कुछ आपको वीडियो में बताऊंगा। तो अगर टाइम है तो ही इस वीडियो को देखिए, अच्छे से देखिए, ध्यान से देखिए। अगर आपका लॉस हो चुका है तो आप देखिए, आपको सारी चीज़ें पता होंगी तो भी आप समझ जाएंगे। देखिए ऐसी स्ट्रेटेजी है ना ये कि आप मतलब अगर जब आपको बताऊंगा तो आप कहेंगे कि पहले क्यों नहीं बताया, पहले क्यों नहीं पता था, आप गालियां देने लग जाएंगे कि पहले क्यों नहीं बताया बे। तो ऐसा नहीं है, आप गालियां मत दीजिएगा, ध्यान से समझिएगा। अगर आपको कुछ भी नहीं पता, ध्यान रखिए, अगर आपको कुछ भी नहीं पता ना मार्केट के बारे में, तो भी आप इसको अस्सी परसेंट एक्यूरेसी के साथ इसको ट्रेड कर सकते हैं। और अगर आपको थोड़ा बहुत भी दस परसेंट बीस परसेंट पता है तो आप अट्ठानवे परसेंट इसको एक्यूरेट कर सकते हैं। कंप्लीट स्ट्रेटजी आपको दिखाऊंगा। हमने तो आप बैक टेस्ट कहेंगे, बैक टेस्ट भी करवा देंगे, जितना कहेंगे उतना बैक टेस्ट करवा देंगे, ठीक है। और फ्रंट टेस्ट आप खुद करके देखिएगा, लेकिन पहले ध्यान रखिए, पहले सीखिए, समझिए, ध्यान से समझिए, उसके बाद। तो पहली कंडीशन कि आपको स्किप नहीं करनी वीडियो, स्किप करके देखोगे तो कुछ नहीं समझ पाओगे, ठीक है। स्किप कर करके देखोगे, अगर ऐसे ऐसे आगे बढ़ा बढ़ा कर देखोगे कुछ पल्ले नहीं पड़ेगा। फिर आप ज़रा सा पॉइंट मिस कर गए तो आपका लॉस हो जाएगा। और वन इस टू एट जो लिखा देखा है ये भी कोई गलत नहीं है, यानी दस रुपये का इसमें आपका लॉस का रिस्क रहेगा, दस रुपये बस। एसएल ज़्यादा से ज़्यादा एसएल हुआ ना तो बीस से तीस पॉइंट का एसएल रहेगा, तीस पॉइंट से ज़्यादा एसएल नहीं रहेगा। और टारगेट, टारगेट आपका पचास पॉइंट भी आएगा, सौ पॉइंट भी आएगा, ठीक है, तीन अट्ठे चौबीस, दो सौ पॉइंट भी आएगा, ढाई सौ पॉइंट भी आएगा, समझ रहे हो। दस रुपये का एसएल अगर है तो अस्सी रुपये अगर टारगेट आ रहा है तो आठ गुना हुआ कि नहीं हुआ बताइए। तो आप बात को समझिए, ध्यान से समझिए, सब कुछ मिलेगा, लाइव समझाऊंगा। तो पहली कंडीशन यही हमने आपसे बार-बार कह रहे हैं कि देखिए, हमने बहुत बार लोग कहते हैं स्ट्रैटेजी बता दो, स्ट्रैटेजी तो बता देते हैं, लेकिन स्किप करके जब देखोगे तो समझ नहीं आएगा, पहली गलती कर जाते हैं। बहुत से लोग ध्यान से देख लेते हैं, फिर वो चीज़ों को समझते नहीं है। तो बीच-बीच में कुछ बातें होंगी जो आपको बताऊंगा, ठीक है। अब देखिए एकदम से सारी बातें ध्यान नहीं है तो बीच-बीच में जब समझाऊंगा स्ट्रेटजी, उस बीच में कोई नई बात ध्यान आ गई, ठीक है, जो कंडीशन है वो भी बताऊंगा। तो पहली बात हमने आपको बता दी, पहली कंडीशन। दूसरी कंडीशन है कि जो रूल बताऊंगा उस रूल को, ज़्यादा रूल नहीं है, सिर्फ और सिर्फ एक ही रूल है, और जो रूल बताऊंगा उस रूल को फॉलो करना पड़ेगा। अगर आप उस रूल को फॉलो नहीं करोगे तो आप प्रॉफिट नहीं होगा, आपका लॉस हो जाएगा। और लॉस लेना अगर आप चाहते हो तो रूल मत फॉलो कीजिएगा, हम नहीं कहते, लेकिन अगर लॉस नहीं लेना चाहते हो, प्रॉफिटेबल बनना चाहते हो तो रूल को फॉलो करना पड़ेगा। दूसरी कंडीशन, तीसरी कंडीशन, तीसरी कंडीशन ध्यान रखिए, अपने रिस्क के हिसाब से देखिए, पैसा सिर्फ स्ट्रेटेजी से नहीं बनता, स्ट्रेटेजी तो सभी बता देते हैं, ठीक है, स्ट्रेटेजी सभी बता देते हैं, लेकिन पैसा बनता है मनी मैनेजमेंट से, ठीक है, मनी मैनेजमेंट। तो मनी मैनेजमेंट, अपना रिस्क मैनेजमेंट आप कैसे करेंगे वो भी हम आपको बता देंगे, लेकिन आप कितना पैसा इन्वेस्ट करना चाहते हैं, कैसे करना चाहते हैं, वो, वो आप खुद देखेंगे। देखिए पैसा बनता है भरोसे से, ट्रस्ट से। अब हमें अपने सेटअप पे भरोसा है, कॉन्फिडेंस है, कॉन्फिडेंस है ना हमें अपने सेटअप पे, हमें कॉन्फिडेंस है, तभी तो हमारा पैसा बन रहा है। आपको भी कॉन्फिडेंस करना पड़ेगा। अब कॉन्फिडेंस आप कैसे बनाएंगे? आप कॉन्फिडेंस बना पाएंगे ट्रेड लेके। जब आप मान लीजिए 100 ट्रेड लेते हैं, जो स्ट्रेटेजी हम आपको बताएंगे उसमें मान लीजिए आपने 100 ट्रेड ली और एक लॉट से ली, ठीक है, 100 ट्रेड आपने ली और एक लॉट से ली, यानी 25 क्वांटिटी आपने बैंक निफ्टी में बाई की। उसके बाद 100 में से अगर आपकी 80 ट्रेड प्रॉफिटेबल चली जाती है और 20 मान लीजिए लॉस हो जाती है, और one is to four, eight की हमने बात की है, 8 रहने दीजिए, 4 मान लेते हैं कि एक, एक रुपये का यानी 10 रुपये का आपका लॉस है तो 40 रुपये का प्रॉफिट है। यानी अगर आपने 10 रुपये गंवाए हैं तो अगली ट्रेड में आप 40 रुपये कमाएंगे, ठीक है। या एक ट्रेड आपकी लॉस हुई है तो 4 ट्रेड आपकी प्रॉफिटेबल जाएगी, समझ रहे हो। तो अगर वन इज टू फोर भी हुआ तो भी आप फाइनली प्रॉफिट में रहोगे या नहीं रहोगे बताओ मैं। तो अभी बैक टेस्ट करके आपको दिखाते हैं, ध्यान से समझते चलिए, उसके बाद आपको बताते हैं स्ट्रेटेजी। बिल्कुल सिंपल स्ट्रेटेजी है। कैंडल आपको बता देते हैं, कैंडल ये बताइए, कमेंट में लिखकर बताइए ये कौन सी कैंडल है। बस अगर आप पढ़े लिखे हो तो भी समझ जाओगे, अनपढ़ हो तो भी समझ जाओगे, कोई दिक्कत नहीं है। इस कैंडल को पहचान लीजिए। अब ये बताइए ये ग्रीन है या रेड है, पहले आपको कंडीशन बता देता हूँ, फिर आपको बैक टेस्ट करवाऊंगा। देखिए पहली कैंडल आपकी बनेगी इस तरीके से। लोग कहते हैं कंसोलिडेशन मार्केट में पैसा नहीं बनता। अगर आपकी मार्केट यहाँ 200 पॉइंट की रेंज में कंसोलिडेट भी कर रही है ना, इसमें भी आप पैसा निकाल लोगे। स्ट्रेटजी को समझिए। पहली कैंडल आपकी बनेगी इस तरीके से, ध्यान रखिए इस तरीके से बनेगी, और ये कैंडल आपकी रेड होनी चाहिए या ग्रीन होनी चाहिए, रेड या ग्रीन कुछ भी हो सकती है। और दूसरी कैंडल फिर आपकी बनेगी इस तरीके से, सेम इसी प्रकार से जैसे ये बनी है, हल्की फुल्की इधर उधर छोटी बड़ी हो सकती है, कोई बात नहीं, लेकिन दोनों कैंडल आपकी साथ में बनेंगी इस प्रकार से ऐसे।
ध्यान रखिए, इस तरीके से आपकी दोनों कैंडल बनेगी। और कंडीशन समझ लीजिए, अब स्किप करके हमने इसीलिए बोला है, जो स्किप करेगा वो मिस कर जाएगा। पहली कैंड, ये वाली कैंडल जो सेकंड कैंडल है ये आपकी रेड ही होनी चाहिए, ये कंडीशन है। ये मत सोचिए कि हम ऐसे ही बोल रहे हैं। कई बार आपको दिखेगा कि ग्रीन है तो भी मार्केट ने प्रॉफिट दिया है आपको, ठीक है, लेकिन अगर आपको प्रॉफिट एक बार मिल गया है ना और आप दोबारा लॉस ले लोगे, फिर लॉस आपका बड़ा हो जाएगा। तो बात को समझिए, कंडीशन ज़रूर फॉलो करनी है। तो इस कंडीशन को, इस नियम को ध्यान रखिए कि पहली कैंडल आपकी जो है यहाँ पर जो बनेगी एक कैंडल रेजिस्टेंस के आसपास बनेगी। रेजिस्टेंस ढूंढना उम्मीद करते हैं आपको आता होगा, नहीं आता तो भी आप कोई दिक्कत नहीं, घबराने की बात, ठीक है। पहली कैंडल ऐसे बनेगी, ये चाहे रेड रहे चाहे ग्रीन रहे, इससे आपको कोई टेंशन नहीं है। दूसरी कैंडल सेम इसी प्रकार से बनेगी, ये आपकी कैंडल आपकी रेड ही होनी चाहिए, ये कंडीशन है। ये कंडीशन आप पहचान लीजिए, कैंडल पहचान लीजिए। आप कैंडल पहचान गए ना अगर, तो आप अभी देखिए बैक टेस्ट जब करते हैं, ये कैंडल हो गई इस तरीके से, ये वाली, ठीक है। अब अब आपको दिखाते हैं, बैक टेस्ट करके दिखाते हैं। अच्छा, टाइम फ्रेम इसमें आपको वन मिनट का रखना है, वन मिनट का टाइम फ्रेम रखना है, वन मिनट, वन मिनट का ही टाइम फ्रेम रखना है। अब आप कहेंगे ये तो हम इंट्राडे में बैठेंगे, अरे भैया आप ऑप्शन बायर हो, आपको 24 घंटे नहीं बैठना है, आप प्रॉफिट लेके पाँच मिनट में निकल जाओगे, दस मिनट में आपका पैसा आपको वन इस टू एट का मिल गया। अगर आपने दस रुपये का रिस्क लिया है, आपको चालीस पचास रुपये मिल जाएंगे, आपका टारगेट अचीव हो जाएगा और दिन में दो ट्रेड तीन ट्रेड भी बन जाएगी, आपका पैसा तीन गुना चार गुना हो जाएगा। समझा कीजिए बात को, तो ध्यान से समझिए। वन मिनट का टाइम फ्रेम हम यहाँ पर लगा लेते हैं और आपको दिखाते हैं, समझते चलिए। वन मिनट का टाइम फ्रेम लगा दिया, अब इधर आएंगे, <clears throat> इधर शुरू से चलते हैं, कहाँ से, आज की मार्केट, आज की तारीख से ही दिखा देते हैं आपको। आज की मार्केट कहाँ ओपन हुई थी, आज की मार्केट की ओपनिंग है नौ पंद्रह पे हुई है ना, अभी तो काफ़ी वन मिनट में टाइम फ्रेम में यही बड़ी दिक्कत रहती है, ध्यान से समझते चलिए। बैक टेस्ट आप जितना कहेंगे उतना बैक टेस्ट करवा देंगे। ये हो गया, ये नौ पैंतालीस हो गए, यहाँ से आ जाइए। अब यहाँ देखिए, यहाँ देखिए, ये हमें लगता है लैपटॉप की स्क्रीन पर समझानी पड़ा, समझाना पड़ेगा क्या, ये आ गया, बन गया, ठीक है। नौ पंद्रह हमारी मार्केट ओपन हुई है यहाँ पर, नौ उनतालीस, और ये सत्ताईस मार्च है, ये अट्ठाईस मार्च, अट्ठाईस मार्च कहाँ है, सत्ताईस सत्ताईस सत्ताईस, और ये भी सत्ताईस है। अट्ठाईस मार्च किधर है, सत, आज कितनी तारीख है, अट्ठाईस है, ठीक है। तो अट्ठाईस मार्च की कैंडल को हम आपको दिखाते हैं यहाँ पर, थोड़ा सा सब्र रखिए, अभी आपको दिखाते हैं, कुछ कंडीशन भी बताएंगे ना। ये रही सत्ताईस, अरे अट्ठाईस मार्च आ जाए यार, बड़ी लंबी, देखिए लैपटॉप की स्क्रीन थोड़ा इजी रहती, और ये भी सत्ताईस को ही आ गए हम, ये रही, यहाँ से है ये, ये देखिए ओपनिंग। अब यहाँ से खेल शुरू होता है। यहाँ देखिए ये आ गई 28 मार्च। अब आपके दिमाग में अगर ये आ रहा होगा ना कि आज बन गई कंडीशन, ऐसा नहीं है। ऐसी आपको ट्रेड बता रहा हूँ, बहुत ज़्यादा ट्रेड मिलेगी। आप दो महीने में 40 ट्रेड होती है, कम से कम 60 ट्रेड आप कर पाओगे। तीन महीने में 100 ट्रेड मिल जाती है, मतलब मिलती है ट्रेड, इसमें डेली मिलेगी आपको। ऐसा नहीं है कि कभी बनेगी। कंसोलिडेशन हो, आप ट्रेंड हो, डाउन ट्रेंड हो, जैसा भी हो, सब में चलता है। बहुत मतलब गजब का फॉर्मूला है। आप देखिए जो कंडीशन हमने आपको बताई थी आपको कहीं दिख रही है, यहाँ दिख रही है। थोड़ा सा जूम करते हैं और आपको फिर दिखाते हैं। यहाँ देखिए ये बनी है ना, ये वाली कैंडल, कौन सी आप देख रहे हो कहाँ पर है ये वाली कैंडल। ध्यान दीजिए, ध्यान से देखिए, ये एक कैंडल ये ग्रीन बन गई, ये वाली, ये ये इसके बगल वाली, ये वाली, ठीक है, ये जहां अभी मार्का लगा है, ये वाली कैंडल आपकी ग्रीन बन गई। और उसके बाद हमने क्या बोला कि एक ग्रीन हो या रेड हो उससे मतलब नहीं है, ये जैसी ऐसी बनी अलर्ट बैठे रहिए चुपचाप। फिर दूसरी भी ये चाहे ग्रीन बने चाहे रेड बने, और फिर ये रेड बननी चाहिए, तो दूसरी रेड बन गई ये वाली। और जैसे ही तीसरी कैंडल बननी शुरू होती है, तीसरी कैंडल पे आप एंट्री ले लीजिए, चाहे वो ग्रीन हो चाहे रेड हो, उससे आपको मतलब नहीं है, ठीक है। तीसरी कैंडल यहाँ देखिए रेड बनी है, सेम वैसे ही बनी है ये वाली, ठीक है। इस प्रकार से तीन कैंडल आपको दिख रही है। तो हमें यहाँ तीसरी कैंडल की ओपनिंग जैसे ही हुई है, हमें एंट्री ले ली, ले लेनी है। और टारगेट, टारगेट आपको दिखाते हैं। और एसएल आपका कहाँ रहेगा? एसएल आपका जो देखिए उससे पहले अगर कोई बड़ी कैंडल यहाँ पर होती तो यहाँ रख लेते, नहीं तो फिर ये इसकी विक जो है ये एसएल रहेगी। 10 पॉइंट का 15 पॉइंट का एसएल होता है। इसको देखिए यहाँ पर शॉर्ट किया है हमने, शॉर्ट पोजीशन, ठीक है। आपको एंट्री ले लेनी है। यहाँ पर हमने इस वाली कैंडल की ओपनिंग पर ये देखिए ये बनी एक, फिर ये दूसरी रेड, और फिर तीसरी कैंडल की ओपनिंग पर हमने यहाँ एंट्री ले ली, ठीक है। यहाँ हमने एंट्री ले ली इसकी ओपनिंग पर। और यहाँ एंट्री लेने के बाद देखिए आपको इसका एसएल छोटा करना आपको दिखाते हैं। ये एसएल आपका कहाँ आएगा, ये एसएल आएगा यहाँ पर। देखिए 15 पॉइंट का एसएल है, तो आप 60 पॉइंट का आप अगर 4 गुना लेते हैं या वन इस टू वन या वन इस टू टू लेते हैं, देखिए यहाँ तक आई, आई है मार्केट, कहाँ तक देखिए कितना टारगेट मिला आपको। ये क्या हो रहा है, लैपटॉप पे समझाना पड़ेगा। देखिए ध्यान से समझ लीजिए मोबाइल में, अगर नहीं समझ आए तो आपको अगली वीडियो लैपटॉप से बनाकर दिखा देंगे, लैपटॉप की स्क्रीन को रिकॉर्ड कर देंगे। देखिए यहाँ पर 6 गुना है और इसको थोड़ा सा ऊपर की तरफ करते हैं तो थोड़ा ये 5 गुने के गुना के करीब करीब हो जाएगा। यहाँ तक आई है मार्केट, ये देख लीजिए, ये आपका एसएल है, यहाँ देखिए ये आपका एसएल है इधर, और ये आपका देखिए यहाँ तक टारगेट गया। कितना है टारगेट, आपने ध्यान दिया, वन इस टू कितना है देखिए फाइव पॉइंट फाइव, आप पॉइंट वाला रहने दीजिए, पाँच मान लीजिए, पाँच गुना, और हमने क्या लिखा हुआ है वहाँ वन इज टू एट लिखा हुआ है ना, तो वो भी आपको मिलेगा, उसकी भी टेंशन मत लीजिए। पाँच गुना, यहाँ आपको पंद्रह पॉइंट का आपका वो है स्टॉप लॉस, और आपको यहाँ देखिए वह रिस्क रिवार्ड रेशो, ठीक है। तो आप बात को समझिए, मतलब एसएल देखिए कितना छोटा सा है और टारगेट देख लीजिए। तो आप ये स्कैल्पिंग है, ये स्कैल्पिंग कह सकते हैं आप इसको, उसकी दिक्कत नहीं है, लेकिन पैसा ऐसा ही बनता है। अब अगली ट्रेड उसके बाद देखिए, और, और आज की मार्केट कंसोलिडेट थी, आपको पता है किसी को ट्रेड नहीं मिला है, कंसोलिडेशन में चली आज मार्केट 200 पॉइंट के लगभग। उसके बाद यहाँ पर देखिए, और ये चीज़ जब रजिस्टेंस, अच्छा ध्यान रखिए तीसरी कंडीशन हमने कहा है ना बीच बीच में बताते रहेंगे, थोड़ा डाउन ट्रेंड में जब बने ना, मान लीजिए यूँ आ रही है मार्केट और यहाँ बन गई, तो यहाँ आपको नहीं लेना, ऐसे जा रही है और यहाँ कहीं बनी है तो यहाँ लेना है, रजिस्टेंस के पास लेना है, ये ध्यान रखिएगा। अब ट्रेंड ही डाउन है और आप उसमें नीचे सेल करोगे तो क्या ही होगा, थोड़ा सा अप ट्रेंड होना चाहिए, ठीक है, कम से कम बीस पचास सौ पॉइंट का, सौ पचास पॉइंट का, ठीक है। उसके बाद देखिए अब यहाँ पर आप इस डाउन ट्रेंड में अगर आप यहाँ देखिए नए नए में, मतलब हमने शुरू में की है एक बार दो, एक बार दो गलतियाँ, एक दो बार गलती की है, ये देखिए यहाँ पर भी आप ढूंढ रहे होंगे, यहाँ पर भी बन रही नहीं बन रही, यहाँ कंडीशन ही नहीं बन रही, ये ग्रीन बनी है, लेकिन ये ग्रीन कैसी बनी है, इस प्रकार से बनी हुई है, इस तरीके से, और हमें क्या चाहिए, ये वाली, ठीक है। अब यही कंडीशन इधर बनी है, देखिए कहाँ पर, यहाँ पर, ये देखिए दो रेड बन गई। अभी ये दो रेड बनी, जैसी ही दो रेड बनी, तीसरी हरी वाली कैंडल है ये वाली, इसमें लॉस दिखाएगा आपको सौ पचास दो सौ ढाई सौ रुपये लॉस दिखाएगा, लेकिन ये वाला एसएल रख के आप यहाँ पर ट्रेड कर लेंगे, तीसरी कैंडल में आपकी एंट्री हो जाएगी। उसके बाद देखिए चौथी कैंडल रेड बनी, पांचवी भी रेड बनी, उसके बाद आपको लग रहा होगा ये तो कंसोलिडेट करेगी, उसके बाद बूम धमाका हो गया देखिए। और ये धमाका कोई छोटा नहीं है, ये आपको दिखा दिखाता हूँ कितना कितने पॉइंट का धमाका हुआ है ये आपके एसएल के हिसाब से जो हमने आपको बताया। यहाँ यहाँ देखिए हरे वाली कैंडल पे आपकी एंट्री हो गई है, ठीक है, और हरे कैंडल पे अगर आपकी एंट्री हुई है और ये आपका यहाँ तक आया है, यहाँ तक, ठीक है, और ये एसएल है आपका यहाँ पर, ये एसएल हो गया। ये देखिए छः पॉइंट रिस्क रिवॉर्ड रेशो देखिए जनाब, ऐसे ही नहीं बता रहा हूँ। और ये आप देखिए, ये हमने आज का टेस्ट करवा दिया, उसके बाद दो ट्रेड मिल गई आपको, फिर आगे चलते रहेंगे, आप इंतजार करें। देखिए मार्केट इंतजार का पैसा देता है, इंतजार तो करना पड़ेगा भैया। ये देखिए अब ये आपको ट्रेड कब मिला है, ये सुबह मिला है दस दस बजे के आसपास, उसके बाद आप इंतज़ार करते रहेंगे, ठीक है। और कहाँ बन रही है कंडीशन, यहाँ पर बन रही है। इस कंडीशन को भी आप देखिए, बिल्कुल एग्जैक्ट नहीं है कंडीशन, लेकिन इसको भी आप ट्रेड कर सकते हैं, हमने किया हुआ है, कोई दिक्कत नहीं है।
ठीक है, इसमें भी आप स्कैल्पिंग कर सकते हैं, यहाँ भी बनी। उसके बाद थोड़ा सा और चलेंगे, अभी देखिए अब यहाँ आप कहेंगे यहाँ पर कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ अगर आप देखिए दो ट्रेड जब आपके प्रॉफिटेबल हो जाए ना, दो ट्रेड, तो तीसरे में थोड़ा सा रिस्क लीजिए और लॉस होता है तो बंद कर दीजिए। तीन, तीन ट्रेड से ज़्यादा नहीं करना, ये भी रूल आपको रखना है, तीन ट्रेड से ज़्यादा आपको नहीं करना। अपने एक्सपीरियंस का इस्तेमाल कीजिएगा। देखिए हमें नहीं सूट करता तीन ट्रेड से ज़्यादा, इसलिए हम करते भी नहीं है, ठीक है। अब यहाँ ये डाउन ट्रेंड में है, इसको आप ट्रेड करोगे या नहीं करोगे बताओ? अगर करोगे भी तो पहले आपको दो ट्रेड प्रॉफिटेबल मिल चुकी है और थोड़ा सा प्रॉफिट इसमें भी आपको दिखाएगा, ठीक है, थोड़ा सा प्रॉफिट दिखाएगा, वन इस टू वन का है, इसमें भी आपको दिखा देता हूँ, कहो तो कोई ऐसी दिक्कत वाली बात नहीं है। देखिए वन इस टू वन का तो इसमें भी है, यहाँ पे दूसरी कैंडल बनी, तीसरी पे हमारी रेड वाली पे एंट्री हो गई और रेड पे जैसी एंट्री हुई देखिए यहाँ पर ये हमारा एसएल हो गया और ये मार्केट कहाँ तक आई है, यहाँ तक आई है, वन इस टू वन। देखिए ज़्यादा ही है, वन, वन पॉइंट फोर एट है, ठीक है, लगभग डेढ़ गुना टारगेट। उसके बाद इधर आ जाइए, ये देखिए अब, अब आप इसको ट्रेड करने लग जाओगे, यहाँ दोनों हरी बनी है, ये ट्रेड नहीं होएगी, कंडीशन अप्लाई नहीं करती, क्योंकि एक हरी बनी है और दूसरी देखिए ये वाली हरी बनी ना तो अलर्ट हो जाना, अगर ये भी रेड बन गई तो हमें तीसरी कैंडल पे ट्रेड ले लेना है, सिंपल। अब बताओ इससे सिंपल स्ट्रेटजी और क्या चाहिए आपको, बैक टेस्ट करके देखना। देखिए अब यहाँ पे आपका एसएल कटेगा, ये रेड बनी है, फिर ये रेड बनी, दूसरी रेड बनी है, यहाँ एंट्री ली है तो यहाँ आपका 10-20 पॉइंट का एसएल कटेगा। लेकिन हमने क्या बताया, तीन ट्रेड आपकी हो चुकी है, देखिए उसके बाद मार्केट क्लोज है। अब ये हमने आपकी वो आज की तारीख का बैक टेस्ट करवा दिया, उसके बाद आपको और लेकर चलते हैं, बैक टेस्ट करवाते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, चलते चलिए। <clears throat> बैक टेस्ट मतलब बैक टेस्टिंग जितनी आप करोगे उतना आपको बैक टेस्ट से भी कॉन्फिडेंस आ जाएगा। ये देखिए, ये, ये देखिए, ये यहाँ पर हरी बनी, फिर रेड बनी, और जैसी रेड बनी ये तीसरी वाली यहाँ एंट्री हो गई, और यहाँ पर देखिए इतना बड़ा प्रॉफिट। ये आपको दिखने में छोटा लग रहा है, यूँ जूम करके देखोगे ना तो बड़ा दिखेगा। ये कितने पॉइंट का है आपको दिखाते हैं, प्राइस रेंज लगाकर दिखाता हूँ। यहाँ पर आपकी एंट्री हुई, इसकी ओपनिंग जैसे ही हुई, और यहाँ पर दिखाते हैं आपको कहाँ तक गया है, पता है आपको, ये मार्केट आपकी गई है यहाँ तक, यहाँ तक गई है, देख लीजिए लगभग 100 पॉइंट। और अगर आप थोड़ा एसएल फिर भी नहीं हिट हुआ है, एसएल कितने का है, कितने पॉइंट का है वो भी देख लो। एसएल तो देखो ना कितने पॉइंट का है, एसएल देखो यहाँ तक एसएल है आपका, एसएल है 17 पॉइंट का। अब अगर 17 पॉइंट का एसएल है आपका, 18 पॉइंट का, 20 मान लेते हैं, तो 40 पॉइंट का टारगेट रख लीजिए, ठीक है, या बीस तीस साठ रख लीजिए, वन इस टू थ्री रखना है वो ऐसे तो हमारे हिसाब से वन इस टू टू लेकर चला कीजिए। 20 पॉइंट का एसएल तो 40 पॉइंट का टारगेट। अब हमारा 40 पॉइंट यहीं पर, ये देखिए यही कवर हो जाता है एक ही दो कैंडल में, ठीक है। उसके बाद यहाँ से रिट्रेसमेंट लेती है तो आप निकल जाइए। अगर आपके पास एक्सपीरियंस है थोड़ा तो आप यहाँ तक रुक सकते हैं, देखिए 150 पॉइंट का आप टारगेट ले सकते हैं, 100 पॉइंट के प्लस है। लेकिन नहीं, आपने यहाँ पर एंट्री ली और यहाँ पर आप थोड़ा सा जैसी रिट्रेस यहाँ तक आई और यहाँ से रिट्रेसमेंट हो रही है तो 50 पॉइंट का टार, आप टारगेट लेकर निकल जाइए। 50 पॉइंट कोई कम थोड़ी ना है, एकदम से मूव मिलता है ना तो 50 पॉइंट बहुत होते हैं, पंद्रह सौ दो हज़ार रुपये बन जाएंगे आपके।
और फिर आप एसएल भी तो देखिए पंद्रह पॉइंट का एसएल अगर देखिए तीस पॉइंट से ज़्यादा का एसएल नहीं लेना, हमने आपको बता दिया। एसएल पंद्रह पॉइंट का है तो आपका टारगेट कितना होना चाहिए, पंद्रह या पैंतालीस या पंद्रह दूना तीस, तीस पॉइंट का। अगर एसएल तीस पॉइंट का है तो टारगेट साठ पॉइंट का आपको लेकर दिमाग में लेकर वन इस टू टू चलना है। अगर आपको एक्यूरेसी लेनी है ना तो वन इस टू टू मिल जाए, one is to three, one is to four, one is to six, one is to seven, one is to eight मिल जाए, कुछ भी मिल जाए, उससे फ़र्क नहीं पड़ता, आपको लेकर सिर्फ उतना ही चलना है। देखिए और बैक टेस्ट कीजिए, अब आप बताइएगा कहाँ पर दिख रही है आपको स्ट्रेटजी, जो हमने आपको कैंडल बताई है उसकी पहचान ये देख लीजिए कहाँ पर है, यहाँ पर नहीं, ये नहीं है क्योंकि यहाँ पर दोनों ग्रीन है साथ में, यहाँ बनेगी, ठीक है। उसके बाद और चलते हैं और चलते हैं, देखिए चलते रहिए चलते रहिए। अब आपको डाउन ट्रेंड यहाँ भी दिख रहा है, लेकिन ये हमारी स्ट्रेटजी में नहीं है, यहाँ यहाँ आपको ट्रेड नहीं करना, ठीक है। अपनी स्ट्रेटजी देखिए, अपने स्ट्रेटजी पे आपको भरोसा रखना है, इंतज़ार करना है। और इस दिन हमें ट्रेड ज़्यादा नहीं मिले थे, ये इस इसको हमने ट्रेड किया था, इसको हमने ट्रेड किया था यहाँ पर, ठीक है। उसके बाद बैक टेस्ट मतलब जितना आप कहेंगे उतना बैक टेस्ट करवा सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, जितना आप कहें उतना बैक टेस्ट हम करवा सकते हैं। उनतालीस छः सौ बत्तीस के आसपास चल रहा है, तो मार्केट ऊपर होगी नीचे कहाँ है कैंडल, ये रही, ठीक है। अब इसमें देखिए थोड़ा वो कर लेते हैं ताकि आपको आराम से दिख जाए। देखिए बैक टेस्ट आप जितना कहेंगे उतना करवा देंगे। अब आप इसको मत ट्रेड करने लग जाइएगा, ये उल्टी एक कैंडल ऐसे है और एक ऐसे है, ऐसे वाली नहीं ट्रेड करनी, ठीक है। जो आपको कंडीशन बताई उस कंडीशन को फॉलो करना है और तभी आपको ट्रेड लेनी है। अब देखिए कंडीशन कहाँ फॉलो हो रही है, आपको दिखाते हैं अभी। कंसोलिडेशन में तो बहुत ज़्यादा मतलब इसमें मौका मिलता है, चांस, इसलिए आप ये मत सोचिए कि कंसोलिडेशन में पैसा नहीं बनता है, कंसोलिडेशन में भी पैसा बनता है, बस बनाना आना चाहिए, स्ट्रेटजी होनी चाहिए अपने पास। देखिए यहाँ पर ट्रेड बनता है आपका, ये रेड हो गई, ये ग्रीन हो गई, ये रेड हो गई, यहाँ एंट्री हो गई तीसरी कैंडल पे, और यहाँ देखिए ये आपको दिखने में लग रहा है बीस पचास, ये कम से कम देखिए ये आपका एसएल रहेगा, ये एसएल है हरे वाले का, तो ये टारगेट है। अब एसएल से देखिए डबल ट्रिपल टारगेट है कि नहीं है, बताइए, समझ रहे हो। तो इस तरीके से आप ट्रेड कीजिए, आप इसको बैक टेस्ट कीजिए पहले, जब आपको कॉन्फिडेंस हो जाए तो अपने रिस्क मैनेजमेंट के हिसाब से ट्रेड कीजिए। ध्यान रखिए ये वीडियो जो हम भी बनाते हैं ये केवल एजुकेशनल पर्पज़ के लिए बनाते हैं, आपको सिखाने के लिए। हम ये नहीं कहते कि हाँ देखिए मार्केट में हंड्रेड परसेंट श्योर कोई भी नहीं होता। जब आप छोटे-छोटे ट्रेड लोगे, सीखोगे, आपको कॉन्फिडेंस आएगा, तभी आप बड़ा ट्रेड कर पाओगे। तो अगर आप छोटे-छोटे ट्रेड लेकर कॉन्फिडेंस ला सकते हो, ठीक है, एक लॉट से आप ये मत सोचिए कि हाँ दिमाग दिमाग में क्या चलता रहता है कि एक ट्रेड में मान लीजिए सात सौ का आपको प्रॉफिट हुआ है, फिर सोचते हैं कि हम एक लाख रुपए लगाए होते तो सात हज़ार का हो जाता। ऐसा नहीं है, एक लाख लगा दोगे और लॉस हो गया तो एसएल हिट हो गया, दस हज़ार का एसएल हिट हो गया, फिर आपकी हिम्मत नहीं हो पाएगी उस दस हज़ार को, फिर एक लॉट लेने लग जाओगे आप पच्चीस का, पच्चीस क्वांटिटी। अब एक लॉट से आप सात सात सौ रुपये लेकर दस हज़ार कवर कब तक करोगे बताओ, नहीं कवर हो पाता फिर जल्दी, साइकोलॉजी सारी वहाँ पर बिगड़ जाती है। तो इसलिए अपने डिसिप्लिन को फॉलो कीजिए, अपना रूल बनाइए, रिस्क मैनेजमेंट कीजिए, साइकोलॉजी से ही पैसा बनेगा। स्ट्रेटजी तो आप खुद बना सकते हैं, बहुत सारी मिल जाएगी, स्ट्रेटजी खुद बनाना सीखिए। हम आपको सिखाएंगे कैसे स्ट्रेटजी खुद की बनाते हैं। ये हमने खुद बनाई है, खुद रिसर्च की है, किसी की नहीं है। आज तक आपने ये स्ट्रेटजी यूट्यूब पर नहीं सुनी होगी, सुनी होगी तो बताइएगा कि कहाँ किसके चैनल पर सुनी है। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, और वीडियो अच्छी लगी है और इसी प्रकार की स्ट्रेटजी सीखना चाहते हैं, आप खुद की स्ट्रेटजी बनाना चाहते हैं, वो सीखना है तो कमेंट करके बताइएगा। चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।